तो आज की वीडियो में मैं बना रही हूँ पोहा कटलेट या जूड़ा कटलेट तो यह एक स्नैक्स आइटम है और बनाना बहुत ही आसान है जल्दी बन जाती है और बच्चे बुडो सबको पसंद आती है तो चलिए बनाते हैं और देखते हैं कि हमें किन-किन चीजों की ज के पहले मेरे चैनल पर नए आया है तो फ्लीज मेरे मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वेडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक चर दीजेघा तो चलिए बनाते हैं तो मैंने यहां चूड़ा लिया है साप कर लिया है अच्छे से अब इसको पानी डाल कर अच्छे से धू लेंगे दो तीन पानी से और फिर वो फूब चूड़ा हमारा फुल गया है तो हम अच्छे से हाथों से की मदद से मसल कर हम इसका आटा तेयार करेंगे और यहां चार बड़े साइज के आलू वाइल करके मैश कर लिये हैं तो उबले हुए आलू लेना है और दो ब्रेट के स्लाइस लिए हमेंने उसको टुकड़ा टुकड़ा करकर डाल देना है उस ब्रेट डालने से एक्ट्रा मॉस्च्चर सोख लेता है और वाइंडिंग के लिए अच्छा होता है और लसन और अद्रक का पेस्ट लिया है दो चम्मज के करीब एक बड़ा कटा प्यास पारिक कटा हुआ और स्वाध अनुशार नमक डालेंगे जाट मसाला डालेंगे लाल मेच पाउडर और हरी मेच भी डालेंगे आप इसमें हरे मटर भी वाइल करकर डाल सकते हैं और स्मिधनिया पत्ता अब सब को डाल कर हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक बैटर त्यार कर लेंगे देखिए ये बन चुका है अब हम इसको अच्छे से भींगे हुए हाथों से आथ वह थोड़ा सा पानी से भींगा लेंगे और अच्छे से इसको मंच यहां सेप दे सकते हैं आप जैसे हर्ट से या कटलेट का जो नौर्मल सेप होता है देखिए मैंने यहां हर्ट बनाया है कि ऐसे ही करकर हम अपने सारे कटलेट्स रेडी कर लेंगे देखिए तो देखिए कि हमारे कट्टल्स लेडी हो चुके है अब हम इससे फ्राय करेंगे तो फ्राय करने के लिए हम रेफाइन ओयल लिया है if and we're Sam होना चाहिए हम पूरा फौल आच में हम इसको तलेंगे एक दम कर्म तेल में अगर हम थोड़ा ठंडे तेल में डालेंगे तो यह पिखर जाते हैं इसलिए पूरे कर्म तेल में हम इसको डालेंगे और गोल्डिन ब्राउन होने तक इसको तेलेंगे और छे छाड नहीं करेंगे इसको बार-बार पलटना नहीं है जब उपर से हम देख लेंगे कि उपर से कलर, उपर से भी कलर अगर चेंज हो जाता है कटलेट्स के तब ही उसको पलटेंगे, नहीं तो नहीं पलटेंगे, नहीं तो ये तूट जाते है देखिए, कलर बिलकुल उपर से भी गोल्डेन कलर का हो गया है और हम इसको एक ही बार में पलटते हैं बार-बार पलटते पलटते नहीं है और देखिए बनकर रेडी हो चुकी है एकदम करारी ऐसे ही हम अपने सारे कटलिट्स डेडी कर लेंगे देखिए फ्रेंड्स कटलिट्स डेडी हो चुके हम इसको सॉस या धनिया की चटनी के साथ सर्फ करेंगे तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स जरूर बताईएगा और मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा फ्रेंड्स